बालोट जिले के दौंडी लोहारा जनपद पंचायत के पिनका पारगाव के लोगों ने मिशाल कायम की बालोट जिले के दौंडी लोहारा जनपद पंचायत के पिनका पार वनाचल शेत्र का अंतिम छोर है इसके आगे राजनांद गाम जिला लग जाता है वही पंचापार गाव, सरकार की नर्वा, गर्वा, गूर्वा और बारी छत्तिस गण के चार चीनहरी योजना के तहत गाव के लोगों ने जन सहयोग से वह कर दिखाया जो पंचापार गाव में एक मिसाल बन गया है ये सब हुआ है पंचापार गाव के सरपंच इंदू भुवारे एवन युवा सामाजिक कारे करता गौतम नखत के सहयोग से सरकार लाखों करोणों रुपया खर्च करने को तैयार है परंतु अमल होने से पहले ही ग्राम पंचायक पिनकापार के लोगों ने मिलकर एक उदाहरन पेश करते हुए यह कर दिखाया जिसे गाव के लोगों ने मात्रजन सहयोग से पैसे इकटा कर एवन श्रमदान से नर्वा को गढधा कर पानी रुपने लायक बनाया जा रहा है जिसमें कुल खर्च लगभग 20-30 लाख रूपे बता रहे हैं गढधा करने से गाव बालों को निस्तारी के लिए पानी उपलब्ध हो सकेगा वही सरकार को भी चाहिए कि ऐसे गाव को चिनहांकित कर इसे प्रोथ साहित करे गाव बालों का कहना है कि सरकार अगर प्रोथ साहित करेगी तो अनेक काम जन सहयोग से हो सकते है वही गाव में पुलिस प्रशासन ने कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस चोकी का निर्मान भी किया है जहां चोकी प्रभारी शेत्र में कानून व्यवस्था और शान्ती बनाए रखने में अहम भूमी का निभा रहे हैं असल देखते हुए एक हमार दिमाज में बहुत तहीं केल गड़ा खने जाए ताकि गाओं के आदमी माना इमें नहा ले और जीव जनतु पानी ला पिये जेकर से आम आदमी ला फैदा हो सके बस यह जोजना ले के मन करें वैसी भी 36 गड़ गौर्मेंट के योजना रही से कि नर्वा गुरूला बना जाए होकर से पहले हमार दिमाग में इस गाओंवारवन के सयोग से एक कार योजना ला हमाना सफल बनाए बर एक काम करें अब इससे सयोग हमार नखर भीया है जेकर मसीन लगे है उपरो बहुत बड़े यहां योगदान है नहीं एकर से सरकार कोई म यहां निकरा है यह सिर्फ गाओं और हमार ग्राम पंचाज के सयोग से ही अतिक बड़ योजना ला हमाना चला था ठाकूर राम वार्ड नंबर एक पंच तिंगा पार के जिला बालोर शक्ति जाड के निवासियों यह जो नर्वा जो बना थे पानी के किल्लत होते हुए मतल प्रुखमनी ठाकूर इनका पार हुपसर पर शक्तिल जड़ यह बालोर दिला में सबसे पहला गाओं है जो पचासो लाग के सरमदान करा थे वे गाओंवाले मन भी करा थे आउ पंचाज से भी योगदान मिला थे कर दोड़ को वे तो for more information log on to www.clips.in